Hey guys, how are you all? This is Mukta and we were doing mineral resources in Rajasthan. Mineral resources में we had already covered certain type of minerals and in today's video we are going to learn about fertilizer minerals. आज के इस वीडियो में हम लोग फर्टिलाइजर मिनरल्स के बारे में बात करेंगे। तो बताओ फर्टिलाइजर मिनरल्स में कौन-कौन से मिनरल्स आते हैं? हम्म? Do recall, uh, the first introductory video जहाँ पे मैंने एक चार्ट बनवाया था, इफ यू रिमेंबर, वहाँ पे हमने कुछ मिनरल्स के नाम लिखे थे, सर्टेन कैटेगरीज में डिवाइड किया था, है ना। तो फर्टिलाइजर मिनरल्स में कौन-कौन से मिनरल्स के नाम लिखे थे बताओ? वेरी वेल सेड। इसके अंदर rock phosphate आता है और उसके अलावा आपका gypsum हो गया, pyrite हो गया। ये जो, अ, मतलब मिनरल्स हैं, they are, they all are the fertilizer minerals and they are quite important from exam point of view. क्या चीज़ इसके अंदर, एक दो चीज़ें ही इंपॉर्टेंट है, वो मैं अच्छी तरीके से आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगी। तो बात करते हैं हमारे फर्स्ट, अ, फर्टिलाइजर मिनरल के बारे में, which is rock phosphate. Rock phosphate या फिर फॉस्फेट रॉक या फिर फॉस्फेराइट, ये सब एक ही है, ठीक है। कई जगह पे आपको फॉस्फेराइट, अ, लिखा हुआ मिलेगा। Phosphorite is commonly, uh, rock phosphate को कॉमनली फॉस्फेराइट बोलते हैं। सो ये सब एक ही मिनरल के बारे में बात है, ठीक है। rock phosphate जो है, rock phosphate मिनरल अगर हम, अ, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो राजस्थान जो है which rank first in terms of its reserves in India, right. Rajasthan की रैंक फर्स्ट आती है, अ, इसके रिजर्व्स के अंदर, rock phosphate के रिजर्व्स में। अगर हम बात करें कितना, अ, मतलब कि अप्रॉक्सीमेट रिजर्व्स हैं राजस्थान में, तो अप्रॉक्सीमेटली 70% के करीब, अ, जो rock phosphate के रिजर्व्स हैं वो सिर्फ राजस्थान के अंदर मिलते हैं, ठीक है। So Rajasthan rank first in terms of its reserves in India. अ, ये, अ, मतलब ये जो मिनरल है इसके बारे में। अगर हम इसके यूसेज की बात करते हैं rock phosphate, तो सबको पता है फर्टिलाइजर्स के प्रोडक्शन में यूज आता है, है ना। फर्टिलाइजर के प्रोडक्शन में यूज आता है, आपने नाम सुना होगा एनपीके, नाइट्रोजन, फॉस्फेट और, अ, जो मतलब पोटाश है, तो ये फर्टिलाइजर, अ, के प्र-, मतलब उसमें ही यूज आता है। अगर हम बात करते हैं, अ, जैसे, अ, सॉइल की, अब मतलब, आ, मतलब कि आपने देखा होगा सॉइल्स में काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं, सैलिनिटी की प्रॉब्लम, एल्कलिनिटी की प्रॉब्लम। तो जो जब जो एसिडिक सॉइल हो जाती है, उस एसिडिटी की जो प्रॉब्लम है सॉइल के अंदर, उसको रिजॉल्व करने के लिए इस मिनरल का यूज़ किया जाता है, ठीक है। एज अ फर्टिलाइजर इस मिनरल को यूज़ किया जाता है एसिडिटी की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए। This mineral is also used in, मतलब कि सॉइल के अंदर यूज किया जाता है। तो ये बात हुई rock phosphate के बारे में। rock phosphate का यूसेज हमने देख लिया। rock phosphate के जो ह्यूज डिपॉजिट्स हैं वो आपको राजस्थान में कहाँ पे मिलते हैं? राजस्थान में ये मिनरल आपको मिलता है उदयपुर, साउदर्न साइड में, ध्यान रखना, ठीक है। साउदर्न में भी अगर हम कहाँ पे बात करें तो उदयपुर के अंदर। एक इस मिनरल के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखनी है, वो है कि इंडिया के अंदर जो इंडिया की सबसे बड़ी माइन है इस मिनरल की, वो हमारे राजस्थान के अंदर ही है। राजस्थान में भी कहाँ पे? उदयपुर में। उस माइन का नाम अच्छी तरीके से रट लेना, वो है झामर कोटरा, ठीक है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, इनफैक्ट इस मिनरल के कॉन्टेक्स्ट में जनरली यही क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। झामर कोटरा जो है उदयपुर के अंदर है, ये rock phosphate की आ, सबसे बड़ी माइन है। This is the biggest mine of rock phosphate in India, ठीक है, क्लियर है। उसके अलावा भी कुछ और एरियाज हैं जिनके बारे में हम अभी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो बात करते हैं, हम लोग बात कर रहे थे rock phosphate के यूसेज पता है तो इसलिए लिख नहीं रही हूँ। rock phosphate सबसे पहले तो इसकी रैंक लिख लेते हैं, Rajasthan rank first in terms of its reserve in India, ठीक है, in terms of its reserves in India. Jhamar Kotra के बारे में is the biggest mine, Jhamar Kotra is the biggest mine of rock phosphate in India. Jhamar Kotra कहाँ पे है? उदयपुर के अंदर है, ठीक है। rock phosphate के बारे में यहाँ पे देखो, ये है उदयपुर, उदयपुर के अंदर यहाँ पे आ गई झामर कोटरा। झामर कोटरा के अलावा कुछ और माइंस भी हैं यहाँ पे जो कि मतलब कि जहाँ पे आपको rock phosphate मिलता है। खैर उन माइंस के नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी मैं लिख देती हूँ यहाँ पे। मेन तो आपको झामर कोटरा याद रखना है, ठीक है। उसके अलावा एक आता है धक्कन कोटरा, मट्टो माइन, धक्कन कोटरा, मट्टो माइन। उसके अलावा एक आता है नीमच माता, नीमच माता का जो वाला रीजन है वहां पे आपको ये मिलता है। तो ये सारे हैं उदयपुर के, ठीक है, क्लियर है। इसके अलावा बांसवाड़ा, बांसवाड़ा के अंदर सलोपत रीजन है, सलोपत, जहां पे rock phosphate के डिपॉजिट्स मिलते हैं, बांसवाड़ा के अंदर सलोपत, ठीक है। सीकर, सीकर के अंदर केरपुरा, सीकर के अंदर कौन सी जगह? केरपुरा, जहां पे आपको rock phosphate के रिजर्व्स मिलते हैं। इनफैक्ट rock phosphate के जो रिजर्व्स है, rock phosphate जो है ये फर्स्ट टाइम राजस्थान के अंदर डिस्कवर कहाँ पे किया गया था, ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। राजस्थान के अंदर फर्स्ट टाइम rock phosphate को डिस्कवर किया गया था जैसलमेर के बिरमानिया में, ठीक है। कहाँ पे? तो जैसलमेर लिखो यहाँ पे, जैसलमेर, जैसलमेर के बिरमानिया में, बिरमानिया के अंदर ये फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया गया था और यहाँ पे इसके रिजर्व्स मिलते हैं। जैसलमेर के बिरमानिया के अलावा यहाँ पे जो लाठी फॉर्मेशन है ना, नियर फतेहगढ़ लाठी फॉर्मेशन जो है, वहां पे भी आपको rock phosphate मिलता है, ठीक है। So first time it was discovered in Rajasthan at Birmania, Jaisalmer, ठीक है, Birmania Jaisalmer, and it is used to resolve it is used to resolve acidity problem in soil, ठीक है, क्लियर है rock phosphate के बारे में। rock phosphate के बारे में देखो, अगर आपको ये सब चीजें भी नहीं याद रहे तो सिर्फ दो चीजें याद रख लेना। मेन जो सबसे फर्स्ट है जो इंपॉर्टेंट है वो है झामर कोटरा। एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है झामर कोटरा किससे रिलेटेड है, तो ध्यान रखना rock phosphate मिनरल का यहाँ ये माइन है, ठीक है, rock phosphate की माइन है ये। झामर कोटरा कहाँ पर है, तो वो है उदयपुर के अंदर। दूसरा ध्यान रख लेना बिरमानिया। सिर्फ ये दो चीजें याद रख लोगे तब भी काम चल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट मिनरल की। rock phosphate क्लियर है? rock phosphate को मैं रब कर रही हूँ यहाँ से, और अब हम नेक्स्ट मिनरल देखते हैं विच इज gypsum. gypsum के बारे में देखते हैं। देखो gypsum, next mineral gypsum. Gypsum की अगर हम बात करें तो gypsum is a hydrate sulphate of calcium, ठीक है, हाइड्रेटेड सल्फेट है कैल्शियम का। सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि gypsum जो है where it is found and how it deposits, कैसे डिपॉजिट होता है ये, uh, मतलब कि और इसके डिपॉजिट्स मिलते कहाँ पर है। gypsum के बारे में सभी ने पढ़ा होगा, gypsum तो वेरी कॉमन पीओपी वगैरह में यूज किया जाता है, है ना। gypsum का देखो क्या होता है, gypsum के बारे में एक चीज ध्यान रखना, gypsum वहाँ पे मिलता है जहाँ पे कभी पास्ट में सी रहा हो, ठीक है, कभी पास्ट में एज सच ओशियन, अ, जो मतलब, अ, सी है वो कभी वहाँ पे रहा, रहा हो। जैसे कि अगर हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान का जो वेस्टर्न सैंडी प्लेन है, है ना, फिजियोग्राफिक डिवीजन में हमने देखा था राजस्थान का जो वेस्टर्न सैंडी प्लेन है it is a part of Tethys sea, है ना। ये, ये पहले ये वाला जो रीजन है that was a part of a Tethys sea. In fact तभी हमें यहाँ पर, अ, मतलब, अ, जो है सलाइन डिप्रेशंस मिलते हैं। Saline depressions which mean saline lakes, है ना, जो सलाइन लेक्स हैं they are the remnant of Tethys, उसे रेमिनेंट्स ही माना जाता है टेथीस का। तो ये वाला जो रीजन है जो पहले कभी जियोलॉजिकल पास्ट में, अ, मतलब सी के अंडर रहा है, तो अब उसके बाद में क्या हुआ, अब ये रीजन, अब क्योंकि यहाँ पे सी नहीं है, उस टाइम पे क्या था कि यहाँ पे gypsum डिपॉजिट होना शुरू हुआ। gypsum डिपॉजिट होता कैसे है, देखो gypsum वैसे डिपॉजिट होता है कि जब सी वाटर जो है, क्योंकि हमें पता है सी वाटर सलाइन होता है, है ना, तो जब सी वाटर अपनी सैलिनिटी का थ्री टाइम्स और ज़्यादा सलाइन हो जाए तो उस केस में gypsum डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। थ्री टाइम्स ज़्यादा सलाइन कैसे होगा? Due to high temperature evaporation होगा, ज़्यादा टेम्परेचर होगा, इवेपोरेशन होगा। इवेपोरेशन में क्या होता है, फ्रेश वाटर जो है वो इवेपोरेट हो जाता है और नीचे क्या बचे रह जाते हैं, सॉल्ट्स, है ना। तो सॉल्ट नीचे बचे रह जाते हैं। जब सी वाटर थ्री टाइम्स ज़्यादा सलाइन हो जाता है तो यानी कि सॉल्ट की जो अच्छी खासी लेयर्स ही बन जाती है, तो वो gypsum फिर डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से gypsum डिपॉजिट होता है। तो राजस्थान में हमें पता है ये कहाँ पे मिलेगा, ये हमें राजस्थान का जो वेस्टर्न पोर्शन है, राजस्थान का जो वेस्टर्न साइड है वहाँ पे मिलेगा। वेस्टर्न साइड के डिस्ट्रिक्ट्स जैसे कि जैसलमेर हो गया, उसके अलावा बीकानेर हो गया, आपका गंगानगर हो गया, नागौर हो गया, चूरू हो गया, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, ये वाले जो सारे रीजन हैं यहाँ पे आपको gypsum के काफ़ी अच्छे डिपॉजिट्स मिलते हैं। अगर हम gypsum के मैक्सिमम डिपॉजिट्स की बात करें तो gypsum के मैक्सिमम डिपॉजिट्स मिलते हैं नागौर के अंदर। कहाँ पर? gypsum के मैक्सिमम डिपॉजिट्स मिलते हैं नागौर के अंदर। gypsum अब किस यूज में आता है, इसका यूसेज क्या है? फर्टिलाइजर के अलावा बताओ, एक तो हमने बता दिया जैसे पीओपी वगैरह में यूज होता है, है ना, और कहाँ कहाँ पे यूज होता है gypsum? पीओपी के अलावा gypsum का यूज होता है वही पेंट डिस्टेम्पर इंडस्ट्री के अंदर यूज होता है, सीमेंट इंडस्ट्री में gypsum को यूज किया जाता है। इसके अलावा gypsum का यूज फर्टिलाइजर के साथ साथ में इंसेक्टिसाइड्स बनाने में यूज होता है, पेपर इंडस्ट्री में इसे यूज किया जाता है। पेपर इंडस्ट्री के अलावा अगर हम बात करें तो सिरेमिक इंडस्ट्री है, वहाँ पे भी gypsum का यूज होता है। तो gypsum के यूज, यूसेज जो है वो काफ़ी है, काफ़ी इंडस्ट्रीज में इसे यूज किया जाता है, ठीक है। और राजस्थान का जो वेस्टर्न साइड है, जो वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान है, वहां पे इसके हमें एक्सटेंसिव डिपॉजिट्स मिलते हैं। मैक्सिमम कहाँ पे? नागौर के अंदर। क्लियर है? gypsum, gypsum के बारे में लिख लेते हैं।
It's a hydrated sulphate of calcium, ठीक है, maximum found in Nagaur, its deposits found in western part of Rajasthan, Rajasthan. और gypsum का यूज सॉइल के अंदर जो एल्कलिनिटी की प्रॉब्लम हो, हो, होती है ना, उसे, अ, रिजॉल्व करने के लिए किया जाता है। rock phosphate का तो हमने देखा था सॉइल के अंदर एसिडिटी की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए rock phosphate का यूज किया जाता है, जबकि सॉइल के अंदर, अ, जो एल्कलिनिटी की प्रॉब्लम है उसे, अ, मतलब कि रिजॉल्व करने के लिए यूज किया जाता है gypsum का। तो इसे क्यों यूज किया जाता है? To resolve the problem of problem of alkalinity in soil. इसकी एक, इसकी और का नाम है सेलेनाइट। क्या है? Selenite, S E L E, selenite, ठीक है। अच्छा, और से ध्यान आया, वुल्फ्रामाइट किसकी ओर है बताइए? पढ़ा हुआ है हमने, वुल्फ्रामाइट किसकी ओर है? वेरी वेल सेड, टंगस्टन की ओर है, है ना। कई बार पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। एक दो और, और फटाफट से बता दो। अ, गैलेना, गैलेना किसकी, अ, ओर है, कौन से मिनरल की ओर है? वेरी वेल सेड, लेड की ओर है। उसके अलावा, अ, कैलामाइन, कैलामाइन कौन, कौन से मिनरल की ओर है? वेरी वेल सेड, जिंक की। हमने पढ़ा था ना कैलामाइन, स्मिथसोनाइट, स्फेलेराइट, ये सारी चीजें हमने, अ, पढ़ी हुई हैं। अच्छा, अ, मैग्नेटाइट बताओ, मैग्नेटाइट किसकी ओर है? वेरी वेल सेड, आयरन की है ना। हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, सिडेराइट, सब पढ़ा हुआ है हमने। तो जो, अ, हीमेटाइट और मैग्नेटाइट है वो आयरन ओर है। इसके अलावा एक और बताओ, चलो, क्यूपेराइट, क्यूपेराइट किसकी ओर है? वेरी वेल सेड, कॉपर है ना, कॉपर की ओर है। तो सेलेनाइट ध्यान रहेगा इसका। कुछ कुछ ओर्स हैं जो कई इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के अंदर पूछ ली जाती है, जो मैंने आपसे अभी पूछी है, जनरली पूछी जाती हैं, अ, मतलब ये वाली जो ओर्स हैं एग्जाम्स के अंदर, तो इन्हें थोड़ा सा ध्यान रख लेना। इसके रिजर्व्स देख लेते हैं एक बार, इसके रिजर्व्स देख लो। हमने यहाँ पे देखा नागौर के अंदर मैक्सिमम रिजर्व्स हैं, नागौर के अंदर मैक्सिमम रिजर्व है। नागौर के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माइन है, this is the largest mine of gypsum, उसका नाम आपको याद होना चाहिए। कौन सी माइन है? उसका नाम है गोट मांगलोद। क्या नाम है? गोट मांगलोद। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। gypsum के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो यही है। अगर कुछ भी याद नहीं रहे तो इतना याद होना चाहिए कि गोट मांगलोद किसकी माइन है, गोट मांगलोद में किसकी माइन है आपको मिलती है, वो है gypsum की। और गोट मांगलोद है कहाँ पे? वो है नागौर के अंदर। तो सिर्फ एक ये तो याद कर ही लेना कृपा करके, ठीक है, जरूरी है। गोट मांगलोद इज इम्पॉर्टेंट। इसके अलावा, अ, नागौर के अंदर और भी जगह है जहां पर आपको, अ, मतलब कि gypsum, अ, के रिजर्व्स मिलते हैं, gypsum के डिपॉजिट्स मिलते हैं। तो गोट मांगलोद के अलावा हो गया बदवासी, मांगरोल, ये वाला भी जो रीजन है यहाँ पे आपको, आ, मतलब कि gypsum जो है उसके डिपॉजिट्स मिलते हैं। तो नागौर हो गया। नागौर के अलावा चूरू, चूरू के अंदर gypsum मिलता है, चूरू के तारानगर में, चूरू के तारानगर में gypsum के डिपॉजिट्स मिलते हैं। या चूरू हो गया, देन उसके बाद में जैसलमेर में आपको इसके डिपॉजिट्स मिलते हैं। जैसलमेर का हामिरवाली, मोहनगढ़ और ठीक है लाखा रीजन वहां पे मिलते हैं। तो ये जो हामिरवाली मोहनगढ़ वगैरह है यहाँ पे आपको जैसलमेर के अंदर इसके डिपॉजिट्स मिलते हैं। बीकानेर, बीकानेर के अंदर जामसर जो है, जामसर ये इस रीजन की लार्जेस्ट माइन है। बीकानेर जो रीजन है वहां की लार्जेस्ट माइन है जाम, जामसर। तो अगर गोट मांगलोद के बारे में, अगर आप गोट मांगलोद के अलावा अगर आपकी इच्छा हो कुछ थोड़ा और ज़्यादा पढ़ने की, या मतलब एक नाम और चलो हमारी कैपेसिटी हम याद रख लेंगे, तो वो जामसर है, प्लीज़ याद रख लेना। अगर गोट मांगलोद वो तो इंपॉर्टेंट है ही, सेकंड नंबर पे इसे याद रख लेना। जामसर हो गया, सियासर, जामसर, सियासर, और इसके अलावा आ जाता है लूणकरणसर। लूणकरणसर, लूणकरणसर तो हमने लेक में भी देखा था, है ना, सलाइन, अ, डिपॉजिट है, सलाइन लेक है। तो ये सारे जो रीजन हैं ये आपको थोड़े से ध्यान रखने हैं। अ, सारे नहीं याद रहे तो जामसर ध्यान रख लेना, जामसर, सियासर, लूणकरणसर, ये जो है, अ, अ, इसके अंदर बीकानेर के अंदर यहाँ पे आपको gypsum के डिपॉजिट मिलते हैं। जोधपुर के अंदर इसके डिपॉजिट मिलते हैं फलौदी, फलौदी, ठीक है, और पाली में भी इसके डिपॉजिट्स मिलते हैं। क्लियर है? कोई स्पेसिफिक नहीं बता रही हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं है एज सच इसके बारे में, जो ये थे मैंने बता दिया आपको। अ, अगर सारे नहीं याद रहते तो मैंने बताया है दो नाम याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट गोठ मांगलोद कौन से मिनरल से रिलेटेड है, अ, यहाँ पे, अ, gypsum की, अ, सबसे बड़ी माइन है और ये नागौर के अंदर है, ठीक है। देन सेकंड इज जामसर। एक चीज और ध्यान रखना gypsum के अंदर, gypsum जो है उसकी एक क्रिस्टलाइन वैरायटी भी है। क्रिस्टलाइन वैरायटी जो है वो राजस्थान के अंदर लूनकरणसर में मिलती है। gypsum के क्रिस्टलाइन वैरायटी राजस्थान के अंदर लूनकरणसर जो कि बीकानेर में वहां पे मिलती है और बाड़मेर के कुछ रीजन्स में भी, अ, gypsum के क्रिस्टलाइन वैरायटी मिलती है। क्लियर है यहाँ तक? gypsum क्लियर है? रब कर दूं इसे। एक और बस लास्ट मिनरल है, उसके बारे में कुछ खास नहीं याद रखना, सिर्फ बस एक चीज ध्यान रख लेना pyrite के बारे में। नेक्स्ट मिनरल है pyrite. pyrite, pyrite के कॉन्टेक्स्ट में आपको सिर्फ एक नाम ध्यान रखना है, वो है सलादीपुरा सीकर। pyrite के लार्ज डिपॉजिट्स कहाँ पे मिलते हैं? सलादीपुरा सीकर के अंदर। अभी इसके डिपॉजिट्स मिलते हैं, इसका कमर्शियल प्रोडक्शन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। इसका यूसेज कहाँ पे है, कहाँ पे pyrite यूज किया जाता है, तो सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में pyrite का यूज किया जाता है because it contains 36% of sulphur. इसके अंदर 36% सल्फर पाया जाता है, इस वजह से इसका यूज सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में किया जाता है। और इसके कॉन्टेक्स्ट में हमें सिर्फ एक ही एरिया याद रखना है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, I am again saying important है, सलादीपुरा सीकर, ठीक है। तो फटाफट से लिख लेते हैं, pyrite it contains 36% sulphur, usage sulphuric acid बनाने में किया जाता है, so I am not writing it, it's large deposits, deposits found at Saladipura Sikar, ठीक है, सलादीपुरा सीकर। कमर्शियल प्रोडक्शन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है इसका, तो pyrite के बारे में यही है। So this is all about fertiliser minerals. ये फर्टिलाइजर मिनरल्स के बारे में आज के इस वीडियो में हमने कंप्लीट कवर किया है। जस्ट अ क्विक रिकैप, अ, सिर्फ एक, अ, आधे मिनट में, एक मिनट में भी नहीं, सिर्फ हाफ मिनट में आप मुझे ये बता दीजिए, अ, कि सबसे पहले हमने पढ़ा था rock phosphate, उसके, उसके अंदर हमारे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी? rock phosphate के अंदर हमने क्या पढ़ा था? rock phosphate की लार्जेस्ट माइन कहाँ पे कौन सी है? झामरकोटरा उदयपुर के अंदर। This is the important thing. Next gypsum, gypsum के बारे में हमने ध्यान रखा था गोठ मांगलोद नागौर लार्जेस्ट माइन, ठीक है, gypsum की। pyrite सलादीपुरा सीकर।
इसके लार्ज डिपॉजिट कहाँ पे मिलते हैं? सलादीपुरा सीकर। अगर इस पूरे वीडियो में कुछ याद नहीं हो तो ये जो लास्ट का हाफ मिनट मैंने बोला है इसे जरूर याद रख लेना, बिकॉज एग्जाम के अंदर ये चीज़ पूछी जाती है। So I hope you have learn something from the video, and if you do so, uh, then please do share this video with your friend and, uh, with your friends, and don't forget to hit a like button. Uh, see you in the next video with some more minerals. So till then, stay connected. Bye.